अगर नहीं समझा है तो सबसे पहले उस कोशनों को समझीएगा फिर अपनी फियर कोपी पर करिएगा अब मैं करा रहा हूं पाच्वा कोशन कर दे रखा है हमारा इक समकौन तर पुछ क्या होगा अब जब यह समझा ते पढ़ी आप से साथ कम है अगर अधार हमें एक्स मान लिया एक सेंटियिटर तो यह हो जाएगा इस प्रकार से पहले आप डाइग्राम को बना लेंगे उसके जितनी भी चीजे दी हैं उसे फिल कर लेंगे उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो माना संखूर किरबुच का आधार सबसे पहले हम आधार मानेंगे यह हो जाएगा एक सेंटिमिलर आधार इसके मानेंगे कि उचाई उसकी साथ कम करनी है अधार में पता नहीं है इसलिए अधार हमने एक्स मान लिए पता है संखूर किरबुच की उचाई बराव हो जाएगी एक्स माइनस सेवन सेंटी मिटर साथ कम हो गई अब संखूर किरबुच का खान संखूर किरबुच का खान देरता है बरावबर 13 सेंटी मिटर चीक है और जब भी संखूर को जाएगी तो हमारे पास मन में स्टाइक होनी चाहिए वही क्या लगेगा क्या लगेगा तो इसमें पाइथाकॉरस प्रमे लगाएंगे जो आपने नाइत में भी बढ़िए एर् और सी फिर वोई ए बी इसमें देंगे आपना तो यह हो जाएगा का स्कॉरर को बरावर लंग का स्कॉरर प्लस आधार का स्कॉरर ठीक है अगर कुछ इंगलिस में वाले हो थे तो उसमें हो जाएगा यह है आप मालता Oui महारीव स्कॉरर प्लस बेस स्कॉरर मलाव आपो हो कłeा है अप आन हमारे कितना डर्टी आ चाहिए अ इंगरना और आ हिस्कुर और का स्कॉरर कीतना होगा Eg 169, 169, चीक होगे, इसकर काल्शाप में लगने है, बराबर, बराबर काल्श करेंगे तरी हो जाएगा, x square, plus 7 square, minus 2, a, b, plus x square, ठीक है, x minus y का whole square, x square plus y square, minus 2xy, चीक है, 169, equal to x square, x square जोड़ा भी होगे, 2x square, plus 49, minus का ही होगे, 14x, चीक है, यह होगे, आप आपको क्या है, 169 का पक्षांकर करना भी होगे होगे, 2x square, plus 49, minus का 40x, minus 169, equal to 0, चीक है, स्टैप से आपने इसका पक्षांकर भी रखनी है, अब आपकर क्या होगे होगे, 2x square, आप 169, मैंने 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 का 14, x यहां लिखनी है, आप 169, इसम वन 169 से 49 जाएगा, तो 120 बचेगा, तो यह बचिक है, क्या आपका, आपकी दिखा समीकन आएगी, जो आपकी दिखा समीकन आएगी, हो आएगी, x square, minus 7x, minus 169, तो, ठीक है, तो यह बचिक है, जिव गया होगे, 0 में चला जया, आप इले करता हूँ, कर दो आपकी समीकर्ण आई है समीकर्ण आई है आपका गोण करके गोणा मेТछ वाइनस करके 7 आना चाहिए तो बाहरा पंजे कितना होता है तो यह होतो है रहे होतो है 12 और 5 की बुर्णा करेंगे तो साथ हो जाए मुत क्या का 60 equal to 0 x square minus 12 x plus 5x minus 60 equal to 0 x square में से x यहां से 5 कॉमान आजे दो बच्चा, x-12 इकल टू 0, अब x-12 कॉमान आजे दो बच्चा, x-5 इकल टू 0, यह हो गया, x-12 इकल टू 0, then x इकल टू 12, x-5 इकल टू 0, then x इकल टू 5, यह हमारा जाओ गया, अमान ने हो गया, क्योंकि संकॉन तिर्गुज की कोई भी घुजा आकर हम निकालेंगे तो वो माइनस में, रिनात्मक में नहीं होगी, ठीक है, इसके हमने जाएगी है, x पराबर बहरा ले लिए, अब हमने माना क्या था, तो यहांने कहीं है, अतया है, अतया है, संकॉन, तिर्गुज, का आधार माना क्या था, आधार किता हम जाएगा, वहरा सेंटी मिटर, चीक है, 12 सेंटी मिटर हो गया, अतया है, संकॉन, तिर्गुज, पी, उचाई, संकॉन, तिर्गुज, की उचाई हो जाएगी, आधार माना था, x माइनस 7 था, तो यह जाएगा, x माइनस 7, यादिके, 12 माइनस 7, एक्वल टू 5 सेंटी मिटर, तो कांटों में दे रखा था, तो हमारी उचाई आगी, 5 सेंटी मिटर, और आधार आगी, 12 सें प्लस आगा, इतना, यह होगा 169, प्लस 25, प्लस 144, यह होगा 169, एक्वाइटी 169, इस प्रकार से आपने क्रोस सेक कर लिया है, कि हाँ, दोनों बक्षों को मिलाकर हमने जो भी किया 169 आया है, आता ही है, समकॉन तिर्गोज होगा, इस प्रकार से यह वोशन रीचैट भी कर सकती है, अगला कोशन कराने जा रहा हूं, अगले कोशन में दे रखा है, एक कुछे रुप दे हो, एक दिन में कुछ बर्तनों का निर्माण करता है, यह वही वाला कोशन है, जो उधारन में दिया हुआ है, एक विसेज दिन यह देखा किया है कि प्रतेग निर्माण लाग रुपए में उस दिन के निर्माण किये गए बरतनों की संख्या के दुगने से तीन अधिक है यदि उस दिन के कुल निर्माण लागत 90 थी तो निर्मित बरतनों की संख्या और प्रतेवनक की लागत बतानी है तो जो चीज हमें पूछा है को सब्सक्राइब लिख लेंगे हैं सिक्स माना अब निर्मिद अब बर्बनों की संचा अब हमसे लागत पूछा है किसी भी चीज को बनने में लगे उसमें रुप्य है वो हमारी क्या कहलाती है लागत कितनी है थी कुल निर्मार लागत कितनी थी 90 थी और पहले वाले कोशन में आपको दिया हुआ था कि एक उटर उत्योग एक दिन में कुछ खिलोने के निर्मार करता है प्रते खिलेनों के मूल 55 रुपए है अब उसमें मूल ने दे रखा था 55 रुपए ठीक है तो उसमें हमने किया था 55 मे के लाने करना भाट शूरा माणा कि अ प्रते दुक्ते अनल की थी कि लागत कि इसके च्छी स बर्तन है हमने एक्समाल लिए जो लागत आएगी वो है कि उस दिन के निर्माण किये गए बर्तनों के दुगने से कितना अधिक है तीन अधिक है तो लागत बजाएगी वाद पास एक्सिक्वायर के पेंगे क्या है कि एक्सक्वायर के आगे कीया है एक्सिक्वायर के आगे टू है जब तू है तो भाई तीन 15 यही भाए च अब पंद्रा पंद्रा चार्टिया बारा पंद्रा में से बाहरा जाएगा तीन बचेगा तो यह उसे प्रणफट आपके यह मिफिने टू एक्स इसक्वार प्लस पंद्रा मैनस 12 एक्स मैनस का नफ रहाँ जी अब गुड़ा कर देलो बारा पंद्रा साथ का जीरो चैश्वारा एकम बारा चैश्वार एक्सो एक्स स्कॉर प्लस फिफ्टी एक्स माइनस का 12 एक्स माइनस का 90 फॉइन टुट जीरो इस परकार से इसके पुरणफ़न करके इन्हें चार भगों में पाह दिया आप शुचुमें से क्या कमना तो अंदर आपएगा 2x प्लस 15 माइनस तो इस साइट से हमें ऐसा कॉमल लेना पड़ेगा कि अंदर जाएगा 2 तो हम 6 ले ले लेते हैं तो एक्स मांटा चलर जाए जाए है जोने क्या होता चीजे करें से होटाए अब है यह तो फास क्लिए और उपिए जीड़ा है एक्स माइनस शिप इन सेबल तू जीड़ो गांक है अब टूस जीड़ो 0 , 0 , 2 x एक्वल टू माइनस का 15 , x एकवल टू माइनस का 15 नमपॉर 2, प्सक्राइब तो क्यों हो जाएगा ? 1 – 6 0 then x 6 आप कोई भी वर्थन बनेंगे तो माइनसमें तो होंगे ना बट्टे में होंगे , किसली ली क्या होगे , अप कमान ही होगे , अब कामान ही होगे ? आता है निर्मिक बर्तनों की समिख्या परावर बजाएगी 6 एक दिन में हमारे कितने बनेगे 6 आप इनकी लादा निया प्रतेर नग की लादा इनकी एक दिन में कितने हो रहे है और उसकी लागत कितनी आ रही है 15 रुपए तो इस प्रकार से आगर आप पोर्षन को समझ के करेंगे तब तो अच्छा है अन्यथा क्या हो जाएगा बेकार हो जाएगा क्योंकि पहले आपको सवाल को समझना है कि हां भाई अगर हम लागत निकाल रहे क्योंकि 90 रुपए लागत कैसे निकालेंगे कि जो बरतन बन रहे हैं उसमें कितना पैसा खर्च हो रहा है उन दोनों को तीन स्टार्ट करूँगा धन्यवाद प्रस्माइबू प्रस्ट करूँगा प्रस्टार्ट प्रस्माइबू